Audio Jungle. Audio Jungle.
Welcome to my channel. तो आज के टैरो रीडिंग का टॉपिक है how your crush feels about you. आपके ऊपर जो क्रश रखते हैं वो आपके लिए कैसे फील करते हैं और क्या उनकी फीलिंग्स है, क्या वो आपसे कहना चाहेंगे। तो ये जो है एक टाइमलेस कलेक्टिव रीडिंग है। कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेगी, कुछ चीज़ें नहीं भी रेजोनेट करेगी, आप उसे एज इट इज़ छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको सही समय पे नोटिफिकेशंस मिल पाए, आप कंटेंट को एंजॉय कर पाए। अगर आप चाहें तो किंग ऑफ वॉन्ड्स बहुत ज़्यादा पैशन जो है वो आपके लिए महसूस करते हैं, आपसे बात करना, आपके बारे में सोचना, आपके बारे में ड्रीम करना, तो ये सब चीज़ें रहती हैं। कुछ और कार्ड्स भी देखते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट आ रहा five of swords, okay. Next आ रहा है यहाँ पे फोर ऑफ सॉर्ड्स। बहुत ज़्यादा थिंकिंग प्रोसेस आपके लिए चलता रहता है। नेक्स्ट आ रहा थ्री ऑफ पेंटिकल्स, नेक्स्ट आ रहा डेथ, स्कॉर्पियो एनर्जी। तो यहाँ पे जो है मुझे ऐसा फील हो रहा है कि ये पर्सन आपके वर्किंग प्लेस पे हो सकते हैं और यहाँ पे जो है ऐसा है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो आपको मतलब अपने आपके ऊपर क्रश रखते हैं। एक स्पेसिफिक पर्सन तो है ही, लेकिन बहुत सारे क्रश रखते हैं और उनको बहुत बुरा लगता है कि और लोग भी आपको पसंद करते हैं। तो ऐसी एनर्जी है। तो बहुत ज़्यादा इस बारे में कॉन्टेम्पलेशन चलता रहता है, पॉज भी ले लेते हैं कि पता नहीं सही है गलत है, मैं ही जो हूँ ऐसा सोचता रहता हूँ, या एक तरफा प्यार जो है वो मेरा चलता रहता है और मैं जो हूँ कभी भी कामयाब नहीं हो पाऊंगा या हो पाऊंगी, ऐसी चीज़ है यहाँ पे, ठीक है। तो एक जो फैंटेसी वाली चीज़ आती है ना, जैसे वो थी, क्या नाम था, मर्लिन मोनरो थी, यही नाम था ना। तो उनके लिए जो है वो ये चीज़ थी कि लोग उनकी जो फैंटेसाइजेशन करते थे या ये कह सकते हैं कि उनके बारे में जो सोचते थे वो उससे प्यार ज़्यादा करते थे बजाय उनसे। समझ पा रहे हो कि आइडियलाइज कर लिया है किसी इंसान को, या वो ऐसा होगा या वैसा होगा या ऐसी होगी, ठीक है, और उस उस वर्जन से प्यार करना, जबकि वो एक्चुअल में एग्जिस्ट करता है नहीं करता, वो उस चीज़ की कोई जहमत ही नहीं उठा रहा है। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे मुझे फील हो रही है। डेथ को जो है मैं क्लैरिफाई करना चाहती हूँ। ओके, तो यहाँ पे ये चीज़ है, ये पर्सन बहुत ज़्यादा ऐसे कोशिश करता है, जैसे होता है ना, बेशक कॉमेडी मूवी में था कंट्रोल उदय कंट्रोल, <laughs> वो वाली एनर्जी है यहाँ पे कि वो अपनी जो है इमोशंस को और पैशन को जो है वो कंट्रोल करने की पूरी कोशिश करते हैं। यहाँ पे मैं क्लैरिफाई भी कर लेती हूँ। ओके, यहाँ पे ओके, तो यहाँ पे यही चीज़ है कि आप तक पहुँचने के लिए भीड़ लगी हुई है, ठीक है। अब ये सुनने में बहुत ड्रामेटिक लगता है, लेकिन एक्चुअली में ऐसा है। बहुत सारे लोगों को पता है कि आपका क्या पोटेंशियल है। आप चाहे वुमेन हो चाहे मैन हो, आपके अंदर वो क्वालिटीज़ हैं कि हर इंसान जो है वो अपने पार्टनर में वो क्वालिटीज़ देखेगा ही या देखेगी ही। तो वो सारी क्वालिटीज़ आप में है, इस वजह से जो है लोग आपस में कॉम्पीट करते रहते हैं। जैसे अब बेशक मैं फ़नी वे में कह रही हूँ कि लड़के लड़के जो है एक दूसरे को कोहनी मार रहे हैं या शोल्डर से जो है एक दूसरे को मतलब कंधे मार के ऐसे बोल रहे हैं कि देख देख तेरी भाभी है, कहते हैं मेरे भाभी है कि तेरी भाभी है, <laughs> वो वाली एनर्जी है। हालाँकि इसको मज़ाक में ही लेना, बट वो यहाँ पे एक्चुअली एनर्जी है, ठीक है, कि आप में वो क्वालिटीज़ हैं जिसकी वजह से लोग आपकी तरफ़ आते हैं। काफ़ी लोग जो है वो आपको दूर से भी देखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे सेवन ऑफ़ पेंटिकल्स है, जो आपके ऊपर क्रश रखते हैं वो आपका वेट कर रहे हैं, क्योंकि आप तक वो बातचीत कर पाते हैं, आपसे वो बातचीत कर पाते हैं, बाकी लोग तो बातचीत भी नहीं कर पाते, तो उस चीज़ का भी उनको रश्क होता है कि भाई मैं तो बात भी कर पाता हूँ। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ़ कप्स, क्योंकि आप जो आपके ऊपर क्रश रखते हैं वो आपके म्यूचुअल फ्रेंड्स में से ही हैं, ठीक है, तो या म्यूचुअल फ्रेंड्स का कोई ब्रदर सिस्टर कुछ इस तरीके से, या म्यूचुअल फ्रेंडशिप ज़रूर मैं कहूँगी कि वो चीज़ है। यहाँ पे आ रहा है नेक्स्ट व्हील ऑफ फॉर्चून, तो वो जो है अपने आप को फॉर्चुनेट समझते हैं कि आप तक जो है वो ये बातें कर पाते हैं या आपको कुछ हद तक जो है वो जान पाते हैं, ऐसी एनर्जी भी आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, तो आप काफ़ी फेमस हो सकते हो या फिर बहुत ज़्यादा अच्छे हो दिखने में। आपका इंटेलेक्चुअल एबिलिटी या शार्प माइंड जो है वो लोगों के बीच में एक अपने आप में एक कंपटीशन क्रिएट कर देता है कि हर इंसान के पास ये सब चीज़ें नहीं होती, लेकिन आपके पास वो सब चीज़ें हैं। नेक्स्ट आ रहा है सन, बहुत ज़्यादा ब्राइट फ्यूचर आपके साथ देखना चाहते हैं, इनकी इच्छा ये है, लेकिन वो आपको अगर आप उन्हें नहीं भी मिलते हो तो भी जो है वो खुश रहना चाहते हैं और आपको खुश देखना चाहते हैं। इस तरीके का लव जो है या फीलिंग्स जो है वो उस पर्सन के मन में है। ये पर्सन जो है वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, आपकी बातों को, आपके स्टाइल को, आपके कपड़ों को, हर तरीके से, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिसको वो आप में पसंद ना करे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एट ऑफ पेंटिकल्स। नेक्स्ट है आपके लिए द चेरियट, कैंसर की एनर्जी है। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए क्वीन ऑफ सॉर्ड्स। उनको पता है आपके ऊपर जो क्रश रखते हैं उनको पता है कि आप तक पहुँचने के लिए उन्हें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और काफ़ी जो है वो सक्सेस को भी क्रिएट करना पड़ेगा अपनी लाइफ में, फिजिकली, फाइनेंशियली, इमोशनली, स्पिरिचुअली, हर तरीके से। लेकिन उसके बावजूद जो है आप उन्हें शायद रिजेक्ट कर दो, ऐसा उन्हें लगता है, लेकिन ऐसा होगा नहीं, ठीक है। लास्ट में आ रहा है यहाँ पे आपके लिए टू ऑफ कप्स है, तो यहाँ पे जो है आप दोनों की कहानी आगे बढ़ेगी, लेकिन जब आप थोड़ा सा मतलब आप भाव खाने वालों में से हो और आपका ये नेचर है और उन्हें वो पता है, लेकिन वो जो है आपके साथ एक हैप्पी फैमिली क्रिएट करने की इच्छा रखते हैं। मैजिशियन आपको मैनिफेस्ट करना चाहते हैं अपनी लाइफ में। तो बहुत ही स्वीट सी एनर्जी है, बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक, पोएटिक, या जैसे कह लो ना कि जब आप कभी कोई साउंड सुन रहे हो, जैसे आ, कुछ मेडिटेटिंग साउंड्स आती हैं, ठीक है, देख लेना अलग अलग फ्रीक्वेंसीज पे होती है, अलग अलग हर्ट्स पे होती हैं, तो वो जब आप सुनते हो ना तो आप धीरे धीरे सुन रहे हो, थोड़ी देर में आपको नींद आने लग जाती है, क्योंकि वो रिलैक्स करता है आपके माइंड को, एनर्जी को, उस तरीके की फीलिंग वो आपके लिए रखते हैं। जब भी आपको वो देख लेते हैं, आपका उनका माइंड जो है वो रिलैक्स हो जाता है, वो एनर्जेटिक फील करते हैं, आपके पास सेफ महसूस करते हैं, आपको देखते हुए ही मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। तो कुछ एक फैंटेसी वाली जो है वो यहाँ पे लव है या आइडलाइजेशन वाली लव है। लव तक पहुँचने के लिए एक्शंस लिए जाएंगे, वो तो वो करेंगे ही करेंगे, लेकिन पहले वो आइडलाइजेशन में ही आपसे इतना ज़्यादा प्यार में वो हो चुके हैं कि एक्शन जो है वो कुछ लगभग चौदह महीने बाद या एक साल डेढ़ साल बाद हो सकता है। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे आ रही है, ठीक है। तो देख लेते हैं कुछ और कार्ड्स आपके लिए कि वो कैसा फील करते हैं। न्यू स्पार्क, जब भी आपको देखते हैं तो एक न्यू एनर्जी या एंथुजियाज्म जो है वो महसूस करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है passion, insane chemistry, having fun, equal interest, burning desire, तो वो ऐसा सोचते हैं आपके लिए। नेक्स्ट आ रहा है ऑनलाइन डेटिंग, तो किसी से आप ऑनलाइन बात करते हो तो ये वही पर्सन है किसी और फेक नाम से या डिफरेंट नाम से, तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे है, तो ध्यान रखना। नेक्स्ट आ रहा अबंडेंस, वो आपको एक अबंडेंट पर्सन की तरीके से देखते हैं, you are limitless, वो ऐसा महसूस करते हैं आपके लिए। और लास्ट में आ रहा है इमोशनल फ्रीडम, तो वो चाहते हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा कि ऐसा नहीं है कि अगर आप उन्हें नहीं मिले तो बहुत ज़्यादा वो जो है आपसे दुखी हो जाएंगे, बेशक थोड़ा सा उन्हें बुरा लग सकता है, लेकिन वो जो है आपको खुश देखना चाहते हैं, तो ऐसी एनर्जी है यहाँ पे, ठीक है। चलिए देखते हैं कुछ चार्म्स यहाँ पे आपके लिए। तो यहाँ पे एक ब्लेसिंग आई है फेरी की तरीके से, आपको एक फेरी की तरीके से या एक एंजलिक पर्सन की तरीके से देखते हैं। और सनशाइन आपको देखते हैं, ब्राइट फ्यूचर हो जाता है और धीरे धीरे आपकी तरफ आगे बढ़ने की इच्छा रखते हैं। चलिए देखते हैं कुछ सॉन्ग उनकी तरफ से आपके लिए। मोर देन वर्ड्स एक्सट्रीम का गाना है, देख लेना। और नेक्स्ट आ रहा आपके लिए तेरा चेहरा सनम तेरी कसम से, और एक और देख लेते हैं, देखते देखते बत्ती गुल मीटर चालू, तो कुछ इस तरीके का गाना है, आप उसको देख सकते हैं, वो उसी तरीके से आपके लिए फील करते हैं। तो ये थी आपकी रीडिंग, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.